आईसीऊ से नॉर्माल वार्ड में शिफ्ट हुए सपा सांसाद आजम खां कुरोणा से संक्रमित वहीं लखनाव मेधानता शपताले भरती कुरोणा संक्रमित जनपद रामपुर के सपा के वरिष्ट नेता सांसाद आजम खां की तबियत में सुमबार को सुधार होने पर लेकिन संक्रमन के चलते अभी भी कोईड़ वार्ड में रखा गया है वहीं प्रोटोकाल की तहत क्रिटिकल केर मेडिसन विभाग के डाइरेक्टर की निगरानी में चल रहा है उधर बेटे अब्दुल्ला आजम की तबीयत भी बहतर है अस्पताल के मेडिकल डाइरेक्टर ड बंद क्रोना संक्रमित पूर मंत्री आजम खांवां उनके बेटे अब्दुल्ला को गत नो मई को लखनाओ के मैडान तास्पताल में भरती कराया गया था सिटी इसके नेक्सरा समीत कई जाचों में कोविट संक्रमन और नमोनिया की पुष्टी हुई थी इसके बास के लिए लखनाओं में भरती कराया गया था आजम प्छली वर्ट से ही जमीन कब्जा करने और अन्या प्रादिक मामलों में अपने पुत्र के साथ सीतापुर के जिलाकारागार में बंद थे अब्दुल्ला खान का स्वास्ते पहले से बहतर है आजम के साथ उनका भी डॉक